फ्रेंड्स एंड welcome दोस्तों, मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं विशेष ज्ञान के वीडियो सीरीज में। और दोस्तों इस वीडियो का जो टॉपिक है, ये वीडियो जो है आपका Law of Attraction से रिलेटेड है और Law of Attraction का पार्ट नंबर टेन वीडियो है। और इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करने जा रहा हूं दोस्तों कि Law of Attraction को आप अपने लाइफ के कई पहलू हैं उसमें कैसे अप्लाई करेंगे। जैसे आपका Relationship है, Money है, आपका Health है, इसमें कैसे यूज को यूज करना है। जो हमारे लाइफ के एक अलग डायमेंशंस हैं उसको अगर हम बैलेंस नहीं करेंगे तो हमारा लाइफ बैलेंस नहीं है और हम खुशहाल नहीं है। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं कि जो हमारा Relationship है, Money है और Health है, एक एक करके इसमें हमको कैसे यूज करना है Law of Attraction को। अगर हम Law of Attraction को Relationship के लिए बात करें तो Relationship से बात करने के लिए क्या है, हमारा Relationship अगर जब तक हमारा अच्छा नहीं है तो तब हमारा लाइफ बैलेंस नहीं है। अब क्वेश्चन ये है कि हम अपने Relationship को कैसे Law of Attraction के माध्यम से सही करेंगे। तो दोस्तों क्या है, हर बॉडी जो है, हर मटेरियल है वो एनर्जी है। उस तरह से ह्यूमन बॉडी है, उसका क्या है, मटेरियल है, मटेरियल की तरह उस भी एक एनर्जी है, उसका सोच है, उसका व्यवहार है, सब क्या है, एक एनर्जी के फॉर्म है। तो अगर हम किसी व्यक्ति से अगर उसकी एनर्जी कंपेटिबिलिटी की बात नहीं करेंगे, उस पर ध्यान नहीं देंगे, तो हमारा कंपेटिबिलिटी नहीं बढ़ेगा, हमारा समन्वय नहीं बढ़ेगा और हमारा Relationship नहीं बढ़ेगा। दोस्तों Relationship की अगर हम बात करें तो जैसे मान लीजिए कि किसी व्यक्ति में हर चीज़ है, उसके पास निगेटिव पॉइंट्स भी हैं, पॉजिटिव पॉइंट्स भी हैं। तो अगर हम निगेटिव चीज़ों को अट्रैक्ट करेंगे, उसी को पकड़े रहेंगे, उसी पे डिस्कस करेंगे, उसी को अपने दिमाग में हमेशा बार बार आप याद करते रहेंगे तो आपका रिलेशन सही नहीं होगा। तो उस व्यक्ति के पॉजिटिव चीज़ को अट्रैक्ट कीजिए, पॉजिटिव चीज़ों की बात कीजिए और उसको ध्यान दीजिए कि आपके साथ अगर Relationship में कोई है और वो गलतियां कर रहे हैं तो उसको गलतियों को नहीं, उसकी अच्छाइयों को डिस्कस कीजिए, उनको अच्छाइयों पर ध्यान दीजिए। ऐसे करके आप अपने Relationship को इम्प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि जैसा अगर आप उसके प्रति सही विचार नहीं रखेंगे तो आप सही से अट्रैक्ट नहीं होंगे। ये बहुत ही बेसिक प्रिंसिपल्स है, अफर्मेशंस हैं और ये Law of Attraction का पॉइंट है कि लाइक अट्रैक्ट्स लाइक। अगर सामने वाले के प्रति आपका सोच, आपका व्यवहार, आपके थॉट्स, आपकी फीलिंग, आपका बिलीफ सही नहीं है तो आपके Relationship अच्छे नहीं होंगे। यही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो कहने का मतलब यह है कि अगर आप किसी से रिलेशन बनाना चाहते हैं तो उसकी अच्छाइयों पर ध्यान दीजिए, उसकी अच्छाइयों को चीज़ को लेकर आगे बढ़िए और तब अपने आप विचार को, अपने फीलिंग को, अपने थॉट्स को, अपने बिलीफ को स्ट्रांग कीजिए। अब हम बात करते हैं Law of Attraction for Money, यानी कि Money बहुत ज़रूरी है लाइफ में। Money बोला जाता है, Money क्या है, सब कुछ नहीं है लेकिन बहुत कुछ है। अगर आपको को ग्रो करना है, आपको फेमस होना है, आपको लाइफ जीना है, आपको लाइफ में कुछ भी हासिल करना है, तो Money क्या है, एक हमारा पैरेलल सपोर्ट है, इसके बिना हम नहीं कर पाएंगे। तो मनी के बारे में अगर Law of Attraction को कैसे यूज करना है, तो मनी के लिए सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि जो चीज़ आप चाहते हैं उसको आप फील कीजिए, विजुअलाइज कीजिए, उसको अफर्म कीजिए, उसको ग्रेटिट्यूड दीजिए, जो भी आपके पास है उस पर ध्यान दीजिए और आपके पास जो चाहते हैं उसको सोचिए। बहुत अच्छी बात है, बिना सोचे आपको मिलेगा नहीं तो, लेकिन आप इस चीज़ को अपने आप ऐसे मानिए कि आपके पास वो चीज़ है, उसके बाद आप आगे बढ़िए। ऐसा नहीं कि मेरे पास नहीं है, मैं ये चाहता हूँ केवल अगर ये पॉइंट रहेगा तो आप मनी को अट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे। तो बेसिक कंसेप्ट ये है Law of Attraction का मनी के लिए कि आपके पास जो नहीं है उस पर नहीं ध्यान दीजिए, जो आपके पास है उस पर ध्यान दीजिए और, और आगे बढ़िए कि कैसे आप चीज़ को अचीव करेंगे और उस चीज़ को फील कीजिए कि ऑलरेडी आपके पास है। इसके लिए बहुत सारे एग्जाम्पल, जैसे जिम कैरी का नाम आपने सुना होगा, वो क्या था, वो उन्होंने अपने पॉकेट में एक चेक साइन करके रख लिया था कि हम इस डेट में हमको इतना डॉलर हमारे पास होगा, इतना रुपया होगा, इतना पैसा होगा, और उस चीज़ को उन्होंने अचीव किया। तो क्या हुआ, उसने उन्होंने पहले फील किया कि already I have that money. तो आपको ये, ये, ये सोच, आपको ये फीलिंग अपने आप पास में लाना पड़ेगा, तभी आप जाकर मनी को अट्रैक्ट कर पाइएगा। अब थर्ड पहलू जो लाइफ का है वो है law of attraction, attraction for health. Health देखिए, हमारे इन्वायरमेंट में बहुत सारी चीज़ें हैं, पॉजिटिव एनर्जी भी है, नेगेटिव एनर्जी भी है। तो हमको पॉजिटिव एनर्जी पे ध्यान देना है, उसको अट्रैक्ट करना है, नेगेटिव एनर्जी को अट्रैक्ट नहीं करना है। अगर आपका हेल्थ जो है, अगर हेल्थ सही नहीं है तो इनको बार बार इसको रिपीट नहीं करें, सभी व्यक्तियों से इसका डिस्कशन नहीं करना है कि मेरा हेल्थ खराब है, मेरा ये प्रॉब्लम है, मेरा ये प्रॉब्लम है, वैसे है ऐसे है, ये बातें नहीं करनी है, इसको मिनिमम रखने हैं। और आपको फील करना है, आपका जो आपका जो, जो थॉट्स है, फीलिंग है, आपको आपके मन में होना चाहिए कि नहीं मैं ठीक हूँ और मैं ठीक हो जाऊँगा और इसके लिए मैं दिन पर दिन बेटर होते जा रहा हूँ। इससे करके आप अपने हेल्थ को सही रख पाएंगे। अगर आप सोचिएगा कि मेरे से नहीं होगा, मेरा बॉडी अलाउ नहीं करता है, अब तो इसका कोई सोल्यूशन नहीं है, तो ऐसे अगर सोच लाइएगा तो आप अपने हेल्थ को इम्प्रूव नहीं कर पाइएगा, अपने हेल्थ को बैलेंस नहीं कर पाइएगा। तो दोस्तों यही है बेसिक्स जो Law of Attraction का, कि कैसे इसको यूज करना है हर पहलू में अपने लाइफ के, चाहे आपका Relationship, आपका मनी हो, आपका हेल्थ हो। यही चीज़ें हैं जो आपको एक बैलेंस लाइफ प्रदान करती हैं और आप एक सक्सेसफुल जीवन व्यतीत करते हैं। सक्सेसफुल जीवन व्यतीत करने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं कि आपका कोई सक्सेस वाला गोल है जो अचीव कर लिए तो आप सक्सेस हो गए, ऐसा नहीं है। हर पहलू में आपको सक्सेस का मतलब ये है कि हर चीज़ आपके आपके समान हो रही है, आप संतुष्ट हैं एक लेवल पर, तभी जाकर आप, आपको एक सक्सेसफुल लाइफ माना जाता है। तो इसको कैसे करना है, इस Law of Attraction को कैसे यूज करना है, इसको मैंने डिस्कस किया। और इसको मैं एक बार फिर से समराइज कर देना चाहता हूँ कि जो Law of Attraction है, यानी कि Relationship, Money और Health, आर एम एच जिसको हम बोलते हैं, उसमें तभी अट्रैक्ट करेगा। पहला पॉइंट ये है कि आपको इस चीज़ फील करना है कि ऑलरेडी you have, आपके पास वो चीज़ है। और जो चीज़ Relationship के माध्यम से अगर हम बात करें तो आपको सामने वाले के अच्छाइयों पर फोकस करना है, नहीं कि उनकी बुराइयों पर फोकस करना है। जब आप बुराइयों पर फोकस करेंगे तो फिर आपके Relationship अच्छे नहीं बनेंगे, ये ध्यान में रखिएगा। और एक दूसरे का हम कमियां निकालने लगते हैं तो क्या होता है, हमारे Relationship और बिगड़ते जाते हैं। इसलिए हमको कमियां नहीं निकालना, उसकी अच्छाइयों पर डिस्कस करना है। हेल्थ के बारे में मैंने बताया कि हेल्थ में आपको लोगों से निगेटिव बातें नहीं करनी है। Money के बारे में बताया कि आप जिस चीज़ चाहते हैं उसको फील कीजिए कि आपके पास ऑलरेडी वो चीज़ है। तो ये कुछ पॉइंट्स है जिसके माध्यम से आप Law of Attraction को यूज करके एक सक्सेसफुल लाइफ जी सकते हैं। दोस्तों मिलता हूँ फिर आपसे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने लक्ष्य के प्रति अग्रसर होकर काम कीजिए ताकि आप अपने लक्ष्य को हासिल कर सकें। Thank you दोस्तों, और मैं आशा करता हूँ कि आने वाला समय आपके लिए बहुत ही लाभदायक हो।